Hello my dear viewers, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ English के कुछ ऐसे shortsentences जो आपके daily use के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो इसे लाइक कीजिएगा, मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कंजूसी मत कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं एक छोटे से वीडियो की तरफ, देखते हैं आज का फर्स्ट सेंटेंस। आज का फर्स्ट सेंटेंस है, आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। अब हमेशा ऐसा नहीं होता कि हम वेल होते हैं, ठीक है, हमेशा हम सही नहीं होते हैं, यानी कि फिट नहीं होते हैं। आज जैसे कि मैं फिट नहीं हूँ, तो मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि आज ना मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तो मैं English में कैसे कहूँगी? मैं कहूँगी today I am not feeling well. क्या कहूँगी? Today I am not feeling well. Today I am not feeling well. Next देखते हैं। <clears throat> वाकई मेरी तबीयत आज ठीक नहीं है। अगला है, अपनी बात पर दम रखो। कई बार आप सामने वाले से कहते हैं, अरे भाई अपनी बात पे थोड़ा तो दम रखो, कुछ तो ऐसा किया करो जिससे कि लोग आपकी बात पे कहें कि हाँ भाई ये बात बिल्कुल सही बोली है। कई बार ऐसा लोग कह देते हैं। तो आपको English में अगर ऐसा कहना है किसी से कि अपनी बात पे दम रखो, तो आप English में कैसे कहेंगे? आप कहेंगे मेक योर ओपिनियन काउंट। क्या कहेंगे? मेक योर ओपिनियन काउंट। अगला देखते हैं। नेक्स्ट है, वो मुंहफट है। कई बार कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत मुंहफट होते हैं, उन्हें जो सही लगता है वो मुंह के सामने बोल देते हैं और जो गलत लगता है वो भी मुंह के सामने बोल देते हैं। ऐसे लोग अक्सर बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है, पीठ पीछे कुछ भी नहीं कहते, आपके बैक पे वो बिल्कुल कुछ नहीं कहते, अच्छे होते हैं। English में क्या कहेंगे? शी इज़ वेरी ब्लंट या ही इज़ वेरी ब्लंट। ज़रूरी नहीं कि वो लड़का ही हो या लड़की हो, ही शी कोई भी हो सकता है, ब्लंट, मुंहफट। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है, मैं यूं गई और मैं यूं आई। ये सेंटेंस तो मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, आप भी बहुत ज़्यादा यूज़ करते होंगे कि मैं यूं गई और यूं आई। English में कैसे कहते हैं? English में कहते हैं I will be back in a flash. क्या कहते हैं? I will be back in a flash. Next next है, तुमने मेरी बात माननी कब से शुरू कर दी? Since when did you start listening to me? क्या कहेंगे आप? Since when did you start listening to me? तुमने मेरी बात माननी कब से शुरू कर दी भाई? <laughs> इस तरीके से, ठीक है। आगे देखते हैं। <clears throat> मुझे रास्ता मिल गया है तो बहुत सिंपल है, quite common. I have found my way. कहीं भी रास्ता, कोई रास्ता भी मिल सकता है आपको या आपको कोई आइडिया भी मिल सकता है, तो आप उसके लिए भी ये कह सकते हैं I have found found my sorry found my way. <clears throat> नेक्स्ट है, मुझे आपकी बात अच्छी लगी। जब आपको किसी की बात अच्छी लगती है और आप उसे बताना चाहते हैं कि मुझे आपकी बात ना सच में अच्छी लगी है, तो आप English में कैसे कहते हैं? आप कहते हैं I found your point interesting. आप क्या कहते हैं? I found your point interesting, मुझे आपकी बात अच्छी लगी। आगे देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है, उसे सबक सिखाने की ज़रूरत है। She needs to be taught a lesson. She भी हो सकती है और ही भी हो सकता है, वो लड़का या लड़की कुछ भी हो सकती है, ठीक है। She needs to be taught a lesson. यहाँ पे लेसन नहीं लिखा है, सॉरी। नेक्स्ट है कपड़े सुखा दो। अरे भाई कपड़े सुखा दो की English क्या होती है? आ, कई बार हम लोग कहते हैं कपड़े सुखाने को English में क्या कहते हैं, तो मैं बताती हूँ आपको। तो अगर आपको कहना है कपड़े सुखा दो तो आप बोलिए put the clothes to dry. क्या कहेंगे? Put the clothes to dry. Next और लास्ट देखते हैं। मैं आपको डराना नहीं चाहती थी। मैं आपको डराना नहीं चाहती थी। I didn't mean to scare you. क्या कहेंगे? I didn't mean to scare you. मैं आपको डराना नहीं चाहती थी, सीरियसली। <laughs> इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आई होप आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, कमेंट्स कीजिए और हाँ, आपको किस तरीके के वीडियोस चाहिए आप मुझे ये भी बता सकते हैं। वीडियोस को लेके कोई सजेशन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।